नमस्कार दोस्तो तो कैसे हो यारब सब I hope आप सब लोग अच्छे ही होगे तो दोस्तो आज की वीडियो का थमनिल और टैटल देखकर तो आपको पता लगी गया होगा कि हम किस टॉपिक के बारे में बात करेंगे तो दोस्तो आज का टॉपिक काफ़ी इंटरस्टिंग होने वाला है और काफ़ी ज़रूरी टॉपिक भी है सबके अलिए बहुत ही यूसफूल टॉपिक है ये तो दोस्तो आज हम उसी बारे में बात करेंगे तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि इंडियन कस्टमर किसी भी कार के दूसरे फीचर के मुकाबले first priority वो mileage को देता है दोस्तों कोई भी कार खरीदने में सबसे बड़ा factor यही होता है कि जो customer जो कार लेना चाहता है वैं यही जारना चाहता है कि वो कार वो जो लेने जा रहा है उसमें आखिर वो कार उसको कितना माइलेज देगी साथी दोस्तों जो मैंने पिछले एक साल का जो थोड़ा बहुत रिसर्च किया था उसमें मैंने यह देखा जो इंडियन कस्टमर हैं वो SUV काफी पसंद कर रहे हैं जो कि दोस्तों जो पैटरोल इंजन वाली जितनी भी स्पोर्ट उटिलिटी विकल जो आते थे उनकी जो एवरेज है वो कम रहने की वज़े से लोग डीजल SUV सबसे ज़ादा लेते थे पर दोस्तों जो अब इनुवेटिव टेकनोलिजी वाली जितनी भी SUV कार है जो कि पैटरोल इंजन के साथ आती है उनकी जो मैलेज है वो आपको डीजल SUV के बराबर ही लगवग आप मिलने लगी है तो दोस्तों आज हम आपको उन्ही कुछ ऐसी कारों के बारे में बताएंगे जो ना सिल्ख पैटरोल इंजन के साथ आती है बलकि आपको बहुत बहतरी माइलेज भी वो देती है इसी के साथ दोस्तों चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट बीना आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट किये हाँ तो दोस्तों Sबसे पहले हम बात कर लेते हैं ऑ Fragen के बारे में साथ ही दोस्तों ये कार आपको 1.2-liter के 4-cylinder naturally expected और 1-liter के 3-cylinder वाले turbo charge petrol engine में आपको मिलती है वहीं इसका जो turbo charge वाड़ा engine है वो 118bhp का power और 172 Nm का peak torque generate करता है इसका दोस्तों जो 1.2-liter का petrol engine में आपको 5-speed manual transmission gearbox मिलता है साथ ही इसका जो turbo charge वाड़ा engine है उसमें आपको 6-speed manual 7-speed DCT और इसमें आपको 6-speed IMT तीनों option देखने को मिल जाते है बात कर अगर इसकार के mileage की तो दोस्तों वैन्नी 1.2-liter petrol engine वाले वेरेंट का mileage है वो है 17.52 km per liter का और वहीं इसका जो DCT वाला वेरेंट है उसमें आपको 18.15 km का mileage मिल जाता है और 1-liter वाले turbo charge engine की बात करें तो वो आपको 18.27 km per liter की mileage देता है वहीं इसका जो last variant है IMT जो की latest launch हुआ है वो आपको 18 km per liter का mileage देता है तो दोस्तों काफी अच्छी average देने वाली ये SUV car है हाँ तो दोस्तों जो अपनी अगली car है वो है महरूती की 2020 Vitara Brezza तो दोस्तों ये car only petrol engine में ही आती है इसका जो 1.5 liter का 4-cylinder petrol engine है वो आपको महरूती की S-Cross, Ertega, C-S और XLS6 में भी देखने को मिलता है बात करें अगर इसके engine के power की तो ये 103bhp का power और 138Nm का torque generate करता है साथी बात करें इसके transmission choice की तो दोस्तों ये car 5-speed manual और 4-speed torque converter automatic में आपको मिल जाती है और अगर बात करें इस car के दोस्तों mileage की तो इसका जो automatic वाला variant है वो आपको 18.76 km per liter की mileage देता है जबकि इसका जो manual transmission वाला variant है वो आपको 17.3 km per liter का mileage देता है दोस्तों 2020 की बहुत ही एक अच्छी car है इसका जो pickup है वो काफी अच्छा और काफी powerful pickup है हाँ तो दोस्तों अब बात करते हैं अपनी next car की जो की है दोस्तों हमारी किया की sonnet तो दोस्तों इस car का आपको पता ही है कि market में अभी आए बहुत ही कम time हुआ है जस्त पिछले में नहीं ये car launch हुई है और दोस्तों एक महिने में ही इसकी 25,000 से जादा unit की already booking हो चुकी है तो दोस्तों 4 मीटर से कम में SUV segment में इस car ने entry ली है जो की एक compact SUV है ये car आपको 2 petrol engine option में मिलती है तो दोस्तों इसका जो 1.2 liter का engine है वो आपको 5-speed manual gearbox के साथ देखने को मिलता है साथ ही इसका जो 1 liter का engine है वो आपको 2 अलग-अलग transmission option में मिलता है जो की एक है manual transmission और दूसरा है automatic transmission तो दोस्तों इसका जो manual transmission वाला variant है उसका जो mileage है वो है 18.4 km per liter का वहीं इसका जो IMT वाला variant है उसकी mileage है 18.2 km per liter की और साथ ही इसका जो DCT variant है उसकी जो mileage है वो है 18.3 km per liter की तो लगबग दोस्तों इसके सारे variant की mileage 18 ही है कह सकते हैं 18 plus है तो दोस्तो काफी अच्छी बात है ये चलिए बात करते हैं दोस्तो अपनी अगले कार की दोस्तो अगली जो हमारी कार है वो है मारजी सुजुकी की S-Cross दोस्तो ये कार only petrol variant में आती है और इस कार में आपको SHVS mild hybrid system वाला engine देखने को मिलता है जो कि 1.5 liter K15B engine से powered है दोस्तो ये कार 103 BHP का power और 138 Nm का peak torque generate करती है अगर transmission option की बात करें तो ये कार 5 speed manual और 4 speed torque converter automatic transmission option में मिलती है बात करें दोस्तो इसके manual transmission वाले variant के mileage की तो वो आपको 18.55 km per liter की mileage देता है जबकि इसके जो automatic transmission वाला variant है वो आपको 18.43 km per liter की mileage देता है दोस्तो ये SUV कार आपको अच्छे खासे features के साथ साथ एक अच्छी mileage भी देती है हाँ तो दोस्तो बात करें हो अगर अपनी last car की तो दोस्तो ये कार है हमारी data motors की काफी popular compact SUV Nexon दोस्तो Nexon आपको 1.2 liter के turbo charge petrol engine में देखने को मिलती है जो कि दोस्तो 120 bhp का power और 170 newton meter का peak torque generate करती है साथ ही बात करें अगर इसके transmission option की तो दोस्तो ये कार आपको 6-speed manual और automatic transmission में देखने को मिलती है साथ ही इसका जो manual transmission वाला variant है उसका जो mileage है वो आपको 17 km per liter का मिलता है और इसी के साथ जो इसका automatic वाला variant है उसकी जो mileage है वो भी आपको semi मिलती है 17 km per liter की तो दोस्तो इसके दोनों ही variant में आपको 17 km per liter की ही mileage देखने को मिलती है और जैसे कि दोस्तो आपको पता है कि safety में इस कार को 5-star rating विली हुई है यानि कि दोस्तो अभी तक तो इसकी टकर में कोई भी safety में कार आगे नहीं है तो काफी अची बात है ये किसके लिए हाँ तो दोस्तो ये थी हमारी petrol engine के साथ आने वाली सबसे ज़्यादा mileage देने वाली top 5 SUV cars तो यार अगर वीडियो अच्छी आपको लगी हो तो वीडियो का आप like कर देना चैनल को दोस्तो आप subscribe कर लेना और तो mobile sector से related हर वीडियो में आपके लिए लाता रहता हूँ तो चलिए दोस्तो मिलते हैं किसी next video में